चलिए आज सीख लेते हैं कि अपने Aadhaar Card पे आप कितना sim यूज़ कर रहे हैं, वो कैसे चेक किया जाएगा उसके बारे में। जैसा कि आपको पता है कि कोई भी sim लेने के लिए Aadhaar Card कंपलसरी होता है, बिना Aadhaar Card का आपका sim एक्टिवेट नहीं होगा और ना ही आपको मिलेगा। हो सकता है कहीं आपके नंबर पे, आपके Aadhaar Card के नंबर पे कोई और भी अगर sim यूज़ कर रहा है तो वो भी इस वीडियो में आप जान सकेंगे। तो कैसे चेक किया जाएगा कि Aadhaar Card पे कितना sim अभी के समय में एक्टिवेट है, कितना sim चालू है, चल रहा है, वो चीज़ आप जानेंगे इस वीडियो में। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि गूगल क्रोम को ओपन करना है और उसके बाद से आपको टाइप करना है उसमें T A F C O P dot G D G T E L E C O M dot G O V dot in. इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं। जैसे आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो आपको इस तरह से दिखाई देगा। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले इंटर योर mobile नंबर कह रहा है, तो यहाँ पे आपको वो mobile no डालना है जो आपका Aadhaar Card से लिंक है। अगर आपका mobile number Aadhaar Card से लिंक नहीं है तो फिर आप नहीं देख पाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि अपना फ़ोन नंबर इंटर कर देना है। जैसे मैं अपना यहाँ पे फ़ोन नंबर टाइप कर दिया और यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब जो आपके नंबर पे ओटीपी आएगा उस ओटीपी को इसमें डालना है। और यहाँ पे वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लिस्ट ऑफ mobile नंबर आ गया है। नीचे जब आप स्लाइड करके जाएंगे तो देख सकते हैं कि मेरे आधार नंबर पे यहाँ पे तीन तीन sim चल रहा है। तो जो भी आपके आधार नंबर पे जितना भी sim एक्टिवेट होगा इस तरह से लिस्ट वाइज शो करने लगेगा। इसमें mobile no का स्टार्टिंग टू डिजिट दिखाता है और लास्ट वाला चार डिजिट दिखाता है। तो इससे आप अपना नंबर पहचान सकते हैं। अगर गलती से कोई और भी इस नंबर आपके आधार नंबर पे यूज़ कर रहा है, जैसे मान लेते हैं कि इसमें तीन sim दिखा रहा है और इसमें से कोई एक sim आपका नहीं है, जैसे एग्जांपल के लिए समझ लीजिए कि फर्स्ट वाला sim आपका नहीं है, तो उसको आप बंद करा सकते हैं। चेक कर देना है वहाँ पे। उसके बाद रिपोर्ट जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ से आप रिपोर्ट कर देंगे तो वो sim जो है आपका बंद हो जाएगा। या आप खुद का अपना भी sim बंद करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डायरेक्ट रिपोर्ट कर देंगे चेक करके, तो आपका sim क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। उसके बाद चेक करने के बाद आप क्या करेंगे, लॉग आउट कर देंगे। लॉग आउट करने के बाद से फिर दूसरे आधार नंबर से चेक कर सकते हैं। यानी कि जितना भी आधार नंबर है आपके पास, Aadhaar Card है आपके घर में या आपके नाम से, वो सबका एक एक करके चेक कर सकते हैं।